मेरे हाथ में अख़वार का कुछ पन्ना है आप सभी देख सकते हैं और मेरे वगल में मेरी मा हैं कि घर पे कुलिस वाले जाते हैं और कहते हैं कि बेटा को हाजिर कर रहे ही गिरफतार करवाईये तो चलिए ठीक है मैं गिरफतारी दे रहा हूं और जेल जा रहा हूं मैं ओर मम्मी के साथ बैटा हूँ और देख सकते हैं यह आप लोग अगवार में छपा हुआ है फिर 26 परवरी का छपा हुआ है अमर उजाला में बिहार के नेताओं ने विहार के मजदूरों के बारे में 28 परवरी को जो आर्जेडी के नेता हैं डॉक्टर अनियल सहनी उन्होंने पोस्ट किया था विए फूर्वारी को उसके वादसे यह परभ लेकिन इन सबसे कोई सवाल नहीं पूचा जा रहा है वाल से पोशित्ट मनीश कश्यप से क्यों क्यों अज घर वाले वी परषान हैं मेरे पापा परषान हैं मेरी मां परषान हैं कि आफिर ऐसा किया क्या है कि तो मैं अपनी मम्मिक के सामने कहे नहीं कि शाहता हूं कि मैंने कुछ गलत नहीं किया आँ और भगत सिंग्ग ने भी कुछ गलत नहीं किया था आ बस हम लोगोंने अनेको माओं का आशु पोच्छा है उमीद है चेरा कि और विहार में मेरे मा के आँखों में भी आँसों नहीं आएगा और आप लोग नहीं आने देंगे उमीद है क्या होगा कुछ दिन के बात है सरकारे जो है कैद करके रखेंगी विचारों को कैद करके थोड़ी रख सकती है मैंने अपने लिए लड़ा है मैंने अपनी मा के लिए थोड़ी लड़ है तोड़े के लिए थोड़ी ना जान दugen है वह कि बिनति हें आप लोग चीजों को समझेंगे और चलिए लड़ाई हम लोग लड़ रहे हैं गलत सिस्टम के खिलाब और लड़ाई को जीतेंगे आप पर सिर्फ परॉलडाई जो है मुझे अपनी मम्मो के लिए नहीं जितना आए जी लड़ाई है कि मैं गलत नहीं। हुआ लेकिन सभी को पता है कि कानून के आथ पर पर यह कानून अंधा है थे लेकिन इंधा कानून जो न्याय करता है आझ नहीं तो कल न्याय संस्सराक लेकिन सिस्टम में कि बैठे विट्थेопर को कारन कारन के चलिए ना इस कारन को जानने का प्रयास करते हैं और इसी समधान को कि मेरे उपर और भी केस है कि एक हरीजन ब्यक्ति थे उनके बेटे के दिल में छेद था वो इलाज के लिए लेकिन आप सभी को पता है कि कि इन सभी चीजों पर चेर्चा करें या靠ा ना परवादी पर आज हम लोगों को चर्चा करना होगा अखिर बिहार के मजदूर दूसरे राज्यों में जाके क्यों मार खाते हैं क्या यह बात गलत है अगर गलत है तो यह सारे अख़वार गलत है गलत है तो वह सारे मजदूर गलत है जो रेलवे स्टिसन पर आके जो है उन्ह कि मेरा बेटा जो है बिहार में पैदा हुआ है तो राजा नेगा बिहार में उसे किसी परकार की समस्या नहीं होगा अर्वा का बेटा जो है इसी चीज को और उसके बाद से देखा जाएगा फिर उमीद है कि आप लोग जो है खड़े रहेंगे पर जब तक आप लोग खड़े रहेंगे किसी विपरकार का कोई समस्या नहीं होगा और बस कानून अंधा है आप लोग अंधे नहीं होंगे मुझे पता है कि जैंद